Hey guys welcome to five minute stock analysis video जहां पर हम पाँच मिनट के अंदर किसी भी स्टॉक का एनालिसिस करते हैं एंड ये देखने की कोशिश करते हैं कि रिसेंट में हमको कहां ट्रेड मिल सकता है एंड उस ट्रेड के पीछे का लॉजिक क्या है। एंड सबसे इंपॉर्टेंट बात, हम कोई इंडिकेटर यूज़ नहीं करते हैं, सिर्फ priceaction को यूज़ करके पूरा एनालिसिस करते हैं एंड उस ट्रेड को एग्जीक्यूट करते हैं। सो अब यार बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो, हम आ चुके हैं एपटेक लिमिटेड के वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर। लास्ट टाइम अगर देखोगे फ्राइडे को काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको देखने को मिली हैवी वॉल्यूम के साथ और काफ़ी अच्छी price वाइज काफ़ी अच्छी इसमें एक बुलिश मोमेंटम हमको देखने को मिला है। तो क्या इमीडिएटली हमको इसमें फ्रेश बाइंग करनी चाहिए या फिर सेलिंग करनी चाहिए, कहाँ पर आपकी एंट्री पॉइंट हो सकता है, स्टॉप लॉस Target क्या हो सकता है, सब कुछ हम जानने वाले हैं। इस स्टॉक से रिलेटेड आपकी जितनी भी क्यूरी होगी सारी क्यूरी सोल्व होने वाली, ठीक है। एक बार हम बड़े टाइम फ्रेम पर देख लेते हैं कि बड़े टाइम फ्रेम पर क्या चल रहा है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इसमें कोई news वगैरह है या फिर मोमेंटम क्या हो रहा है, वो सब रीज़न देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। अगर सिंपली गूगल पर हम देखेंगे Aptech share share news देखेंगे अभी लेटेस्ट में, तो लास्ट जो अपडेट हमको देखने को मिला दो वीक पहले हमको अपडेट देखने को मिला, उससे उसके बीच में देखो कोई भी news अभी रिसेंटली होती हुई इसमें नहीं नजर आई, यानी कि कोई news वगैरह है, कोई कंपनी की तरफ बड़ी अनाउंसमेंट ऐसा कुछ हुआ नहीं है एंड तो भी हमको इसमें तेज़ी देखने को मिली। तो अब हम चलते चार्ट के ऊपर, बाकी सारी चीज़ें हम चार्ट के ऊपर क्लियर कर देंगे, ठीक है। अब सिंपली अगर आप देखोगे यहाँ पर तो इसका मैंने मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट लगाया और लॉन्ग टर्म में अगर इस स्टॉक को अगर आप नोटिस करोगे किस टाइप से बिहेव करता है, देखो काफ़ी अच्छी तेज़ी होती है, फिर गिरावट हुई, फिर इसमें देख सकते हो दो हज़ार नौ के बाद से देखो कंटिन्यूसली स्टॉक डाउन ट्रेंड में चल रहा था। दो हज़ार सोलह के सोलह में काफ़ी अच्छी तेज़ी हुई थी, दो हज़ार अट्ठारह तक इसने दो हज़ार सत्रह अठारह तक हाई लगाया एंड उसके बाद देखो दो हज़ार सत्रह अठारह के बाद देखो कंटिन्यूसली इसमें गिरावट हमको देखने को मिल रही। फिर उसके बाद देखो फिर से हमको एक तेज़ी होती हुई नजर आई, price ने ऑल टाइम हाई के आसपास हिट किया, फिर से अगेन दो वीक दो मंथ के गिरावट के बाद फिर से जो एक हैंडल पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क कर देता हूँ, इसको हटा देता हूँ। ओवरऑल बड़े टाइम फ्रेम पर देखा तो एक price रेंज बाउंड ही देखने को मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर ऊपर में जो टॉप लेवल है उसके ऊपर मैंने एक ट्रेंड लाइन को मार्क किया, चार सौ पचास का एक राउंड लेवल नंबर मान सकते हो। चार सौ पचास के आसपास price जब भी हिट करती है वहाँ से हमको सेलिंग प्रेशर देखने को मिलता है, क्योंकि ऑल टाइम हाई वही है इसका, ठीक है। लास्ट टाइम जब दो हज़ार सात में इसने हिट किया था उसके बाद से आज तक इसको इस, इस price लेवल को price ब्रेक नहीं कर पाई। अब यहाँ पर हम सिर्फ रिसेंट की बात करें दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार अठारह के बाद देखोगे तो काफ़ी अच्छी गिरावट हमको देखने को मिली। इस लेवल से अगर देखोगे टॉप लेवल से काफ़ी अच्छी गिरावट हुई, दो हज़ार बीस में फिर से हमको तेज़ी देखने को मिली दो हज़ार इक्कीस तक एंड रिसेंट में दो मंथ में गिरावट के बाद फिर से हमको एक बुलिश मोमेंटम पिछले दो महीने से देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल अगर इस पैटर्न को आप देखोगे तो कप एंड हैंडल पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, जहाँ पर देख सकते हो इसका जो ब्रेकआउट लेवल था समवेयर अराउंड इस price वाइज था चार सौ सात के आसपास, ठीक है, चार सौ पाँच या फिर सॉरी देख सकते हैं चार सौ पाँच रुपये के आसपास इसने हाई लगाया था दो हज़ार अठारह के आसपास। उसके बाद देखोगे तो फिर से हमको गिरावट के बाद फिर से price ने इसी लेवल के आसपास क्लोजिंग दी और उसके बाद एक ब्रेकआउट लेने की कोशिश की, लेकिन वो सस्टेन नहीं कर पाई price. And monthly time frame पर देखोगे दो मंथ गिरावट हुई, फिर से दो मंथ का जो वॉल्यूम देखोगे काफ़ी लो वॉल्यूम हो चुका था। फिर दो मंथ, फिर अगेन दो मंथ में रिकवरी हमको देखने को मिली जहाँ पर वॉल्यूम इंक्रीज होता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब साफ है कि price जो है कप एंड हैंडल पैटर्न बना रही, जहाँ पर कप ऑलरेडी बन चुका है, अब उसका हैंडल पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है। तो ओवरऑल अगर देखोगे तो कुछ इस टाइप का कप एंड हैंडल पैटर्न हमको देखने को मिलता है, जहाँ पर लास्ट स्विंग आई था उसको टच किया price ने, फिर गिरावट हुई, फिर से गिरावट होने के बाद धीरे धीरे price अपसाइड मोमेंटम कर दी, तो price अगेन 405 का लेवल ब्रेक करेगी। उसके बाद अगर बुलिश मोमेंटम देखेगी तो इस स्टॉक में हमको एडवांस पार्ट देखने को मिल सकता है। अगर इसका ऑल टाइम हाई ब्रेक होता है तो उसके बाद काफ़ी अच्छी इसमें तेज़ी देखने को मिल सकती है, ठीक है गाइस। अभी इसमें ब्रेकआउट नहीं हुआ, अभी हमको वेट करना है, ब्रेकआउट होने के बाद हमको काफ़ी अच्छी तेज़ी इसमें देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर Target क्या हो सकता है, समवेयर अराउंड जो इसकी जो लेंथ है इसको अगर मैं यहाँ पर शिफ्ट कर दूँ, इसकी जो हाइट है पूरी इसको यहाँ पर अगर शिफ्ट करें हम तो ऑलमोस्ट इतना आपका Target बन सकता है। ये एक आइडियल Target है, हो, हो सके अचीव हो या फिर नहीं अचीव हो, 750 के आसपास या फिर 700 के आसपास एक आइडियल Target हमारा सेट होता है as a cup cup chart pattern. अगर इसका ब्रेकआउट होता है अच्छे वॉल्यूम के साथ और हैवी वॉल्यूम के साथ, अगर बड़ी तेज़ी इसमें देखने को मिलेगी तो इतना Target इसका हो सकता है, एक आइडियल Target, ठीक है गाइस। उसके अलावा अब हम चलते हैं इसके वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर, वहाँ पर देख लेते हैं क्या सिचुएशन हमको देखने को मिल रही है। लेटेस्ट में आप देखेंगे, लेटेस्ट में जो भी चल रहा है वो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसका वीकली टाइम फ्रेम का चार्ट एक बार लगा लेता हूँ। सो यहाँ पर देख सकते हो वीकली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देखोगे सिंपली तो दो लेवल्स मैंने ऑलरेडी मार्क किए, दोनों ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है, ठीक है। इन लेवल्स को अगर ब्रेक करेगी price तो काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको देखने को मिलेगी। अब सिंपली अगर आप देखोगे कुछ टाइम का priceaction अगर आप नोटिस करोगे तो यहाँ से देखो एक काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको बनती हुई नजर आ रही थी, price हायर बनाई थी, फिर हमको काफ़ी ज़्यादा गिरावट हमको देखने को मिली, दो महीने तक कंटिन्यूसली गिरावट हुई। जो लास्ट स्विंग आई था समवेयर, लास्ट स्विंग लो था समवेयर अराउंड तीन सौ चालीस के आसपास, तीन सौ चालीस के आसपास एक सपोर्ट लेवल था, उसको price ने ब्रेक किया और price ने जो लो लगाया दो सौ नब्बे के आसपास लो लगाया, फिर से price ने एक बाउंस किया, बाउंस करने के बाद फिर से price ने एक लो लगाया, फिर से अगेन बाउंस करती हुई नजर आ रही। तो ओवरऑल एक बुलिश पैटर्न फिर से अगेन बनाती हुई हमको रिसेंट में देखोगे तो नजर आ रही है, ठीक है price. लेकिन अभी हम कंफर्मेशन कहाँ से लेंगे और हम एंट्री कहाँ लेंगे वो सब हम डेली टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर देखेंगे, ठीक है। तो अब मैं इसका लगा लेता हूँ डेली टाइम फ्रेम का चार्ट एंड यहाँ पर अगर आप सिंपली देखोगे तो अगर अब यहाँ से हम सिंपल चीज़ों को नोटिस करें, ठीक है, दोनों लेवल्स वो मान मैंने मार्क कर रखे हैं तो उनको हम थोड़ा सा ध्यान में रखेंगे। उसके अलावा देखोगे, देखो नीचे से जब price आ रही थी तो काफ़ी अच्छी हमको तेज़ी होती हुई नजर आई थी। जब पहली बार price ने इसको हिट हिट किया 405 के लेवल के आसपास, गिरावट हुई, फिर से हिट किया, फिर से तीन बार यहाँ पर हिट किया, ठीक है। हिट करने के बाद वेट किया, उसके बाद फाइनली यहाँ पर ब्रेकआउट लिया। लेने के बाद देखो ऊपर में भी price थोड़ा सा ब्रेक करने की कोशिश कर रही थी ऑल टाइम हाई को, लेकिन ब्रेक नहीं कर पाई। ऊपर में ट्रिपल टॉप हमको देखने को मिला। उसके बाद देखो कंटिन्यूसली एक लो लो price बनाती जा रही थी, ठीक है। एंड 290 का जब लो लगा उसके बाद अगर आप priceaction को नोटिस करोगे तो सिंपल priceaction एक हायर हाई बनाती जा रही थी। और रिसेंटली अगर आप देखोगे थोड़ा सा price नीचे की तरफ आई थी और अगेन हमको एक हैवी वॉल्यूम के साथ तेजी इसमें देखने को मिली, ठीक है। बिग ग्रीन कैंडल हमको देखने को मिली यहाँ पर, ठीक है।
तो अगेन price में एक बुलिश मोमेंटम होता हुआ नजर आ रहा है। तो अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल्स हम मार्क कर देते हैं, कहाँ पर price सपोर्ट ले सकती है और क्या रजिस्टेंस लेवल है, वो सारी चीज़ें हम देख लेते हैं। देखो नीचे में जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल था लास्ट टाइम के लिए, यहाँ पर देख सकते हो इस लेवल के आसपास काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ है, ठीक है। ये अगर पूरा लेवल आप नोटिस करोगे इसके आ, इस इस लेवल को ब्रेक करने से पहले, यानी कि दो सौ दो दो सौ पच्चीस का लेवल ब्रेक करने से पहले काफ़ी अच्छा कंसोलिडेशन हुआ, उसके बाद ब्रेकआउट हुआ था। तो ये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम कर रहा था। एंड लास्ट टाइम price ने इसको ब्रेक किया था, ब्रेक करने के बाद इसका जो लो लेवल था उसके आसपास इसने सपोर्ट लिया था, ठीक है। जो उसके बाद जो नेक्स्ट स्विंग लो था समवेयर अराउंड यहाँ पर था, तो इसके आसपास price ने सपोर्ट लिया था एंड उसके बाद इसको ब्रेक किया। अगेन ब्रेक करने के बाद price इस लेवल को अगेन ब्रेक नहीं कर पाई, ठीक है। तो यहाँ पर जो स्ट्रॉन्ग रजिस्टेंस की तरह काम करने वाला तो दो तीन सौ पच्चीस का लेवल था। एंड यहाँ से देखोगे सिंपली एक गिरावट हुई, 325 का लेवल ब्रेक किया, फिर इसको दो से तीन बार price ने हिट किया यहाँ पर। एंड फाइनली 325 के लेवल को दो सौ पच्चीस के तीन सौ पच्चीस के लेवल को ब्रेक करने के बाद फिर से price ने इसी के ऊपर अब ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। पहले रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था 325 का लेवल, अब 325 का लेवल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम कर रहा है। एंड 325 के लेवल को price ने हिट किया, उसके बाद से एक बुलिश मोमेंटम, एक ग्रीन कैंडल देखने को मिली। इससे ये कंफर्मेशन होता है कि price जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल के पास में थी और वहाँ से एक, एक काफ़ी अच्छी हमको तेज़ी देखने को मिली, किसी बड़ी पार्टी ने अपना यहाँ पर पैसा लगाया है, ठीक है। आपको एक चीज़ समझनी है कि जब भी price में ग्रीन कैंडल बन रही है तब वॉल्यूम देखो कितना हैवी वॉल्यूम हमको देखने को मिल रहा है, एंड जब रेड कैंडल्स बन रही है तब वॉल्यूम देखो काफ़ी लो वॉल्यूम ट्रेड होता हुआ नजर आया है। इसका मतलब है कि बड़ी पार्टी यहाँ पर फ्रेश बाइंग कर रही है, जिसकी वजह से price कंटिन्यूसली बुलिश मोमेंटम देती जा रही है, ठीक है। तो अब इसका ब्रेकआउट लेवल्स क्या है वो हम देख लेते हैं। जो लास्ट स्विंग आई था समवेयर अराउंड ये इसका ब्रेकआउट लेवल है। तो price वाइज बात करें तो तीन सौ सत्तर का लेवल आप देख सकते हो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है, और मेजर जो अगर होगा 380 के आसपास, तीन सौ इक्यासी के आसपास, ठीक है। तो price अभी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल के आसपास चल रही है क्योंकि लास्ट स्विंग है ये समवेयर अराउंड ये इसके आसपास है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो इस लेवल के आसपास भी देखो इसको स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस करना पड़ा है price को। यहाँ पर मैं कुछ रेड एरोस लगा रहा हूँ, इस लेवल के आसपास देखोगे तो ये सारे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा है। तो price ने लास्ट टाइम भी अभी इस, इसी के आसपास हिट किया है। एंड यहाँ पर देख सकते हो आठ सौ, तीन सौ अस्सी के आसपास हिट करने के बाद हमको एक सेलिंग प्रेशर देखने को मिला, फिर से price में रिकवरी हुई। ओवरऑल देखोगे तो रिसेंट का price एक्शन थोड़ा सा बुलिश हमको बनता हुआ नजर आ रहा है। तो 380 का लेवल ब्रेक होगा तो हमको और भी तेजी इसमें देखने को मिल सकती है। एंड price कभी भी इस तरीके से मूव नहीं करेगी। 380 का लेवल ब्रेक करने के बाद भी डायरेक्टली वो ऊपर की तरफ नहीं जाएगी, वो ऊपर में कहीं पर भी हिट करेगी, फिर सेलिंग प्रेशर आएगा, फिर इसी तरीके से ऊपर की तरफ मूव करेगी। तो तीन सौ अस्सी का लेवल ब्रेक होगा तो उसके बाद जो आपका Target होगा डेफिनेटली चार सौ पाँच के आसपास, चार सौ से चार सौ पाँच के आसपास एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, तो वहाँ पर आपका Target होगा। एंड चार सौ पाँच का लेवल ब्रेक होगा तो फिर उसके बाद चार सौ पचास के आसपास आपका नेक्स्ट Target होने वाला है। तो सारे रेजिस्टेंस लेवल में मार्क कर चुका हूँ, ये जो भी मैंने लाइंस मार्क की सारे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है। यहाँ पर price जो है रिजेक्शन ले सकती है, ठीक है। वहाँ से हमको थोड़ा सेलिंग प्रेशर आ सकता है, तो वहाँ पर आपको उस लेवल के आसपास बाइंग नहीं करनी, उसका अगर ब्रेकआउट होता है तब आप इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हो। तो अभी नेक्स्ट जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है चार सौ अस्सी का लेवल है, तो ये अगर ब्रेक होगा तो उसके बाद हमको चार सौ 400 से 405 तक का Target है यहाँ पर हमारा इजीली हिट हो सकता है, ठीक है। अगर वो लेवल ब्रेक होगा तो उसके बाद 450 का लेवल, और जिस दिन 450 का लेवल ब्रेक हो जाएगा, अच्छे से एक ब्रेकआउट मिल जाएगा, एक all time high price break कर देगी, तो उसके बाद हमको बड़ी तेज़ी इसमें देखने को मिल सकती है। तो मेजर आपको जो तेज़ी देखने को मिलेगी वो चार सौ बावन का लेवल ब्रेकआउट होने के बाद, क्योंकि जो ऑल टाइम हाई है वो चार सौ बावन के आसपास है, तो ये अगर लेवल ब्रेक होगा तो काफ़ी अच्छी तेज़ी हमको इसमें देखने को मिल सकती है। उसके बाद Target हमारा उस जो कप एंड हैंडल पैटर्न है उसके हिसाब से अभी Target हमारा बनेगा, ठीक है। अभी पूरा हैंडल पैटर्न का जो है फॉर्मेशन हो रहा है, हैंडल बनता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि price में अगर टॉप लेवल से देखोगे तो इस, इस टाइप से price ऊपर की तरफ मूव करती जा रही है, ठीक है। तो आप चाहो तो इस पर फ्रेश बाइंग कर सकते हो। अभी आज हमको काफ़ी लास्ट टाइम देखोगे इस इसमें इस कैंडल के अंदर काफ़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिली। तो अगर इसका हाई ब्रेक होता है तो आप ट्रेड ले सकते हो एक छोटे सी कुछ क्वांटिटी के साथ। एंड जैसे जैसे price ऊपर की तरफ मूव करेगी एक अच्छे अच्छे लेवल से ब्रेक करती जाएगी। 405 का लेवल है, तीन सौ अस्सी, तीन सौ अस्सी का लेवल है, ये सारे लेवल से ब्रेक करती जाएगी। तो उसके बाद हम आप इसमें और भी क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। एंड स्टॉप लॉस अगर आप कहीं पर भी बाय करते हो, स्टॉप लॉस आपका जो मैक्सिमम स्टॉप लॉस हो सकता है वो हो सकता है 325 का लेवल। 325 के लेवल के नीचे आपको इससे बड़ा स्टॉप लॉस रखने की जरूरत नहीं है, चाहे आपका Target कितना भी बड़ा हो और कितना भी छोटा हो, ठीक है। जो मैक्सिमम आपका स्टॉप लॉस हो सकता है 325 के नीचे हो सकता है, इससे बड़ा स्टॉप लॉस लेने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। तो स्टॉप लॉस आपका सिंपली 325 है। एंट्री price आप कहीं पर भी डिसाइड कर सकते हो। हो सकता है एक दो दिन हमको गिरावट इसमें देखने को मिले और उसके बाद तेजी हो सकता है कि नेक्स्ट डे ही हमको बड़ी तेजी देखने को मिल जाए। तो आपका एंट्री पॉइंट कहीं पर भी हो सकता है, आप चाहो करंट price पर भी एंट्री ले सकते हो या फिर एक दो दिन अगर गिरावट देखने को मिलती है तो उसके बाद भी एंट्री ले सकते हो। लेकिन आपका स्टॉप लॉस 325 है, Target आपका मैक्सिमम होना चाहिए चार सौ बावन तक मैक्सिमम मैक्स Target होना चाहिए। बीच में तीन Target लेवल और दे चुका हूँ और चार सौ बावन का लेवल ब्रेक होगा तो उसके बाद हमको बड़ी तेजी इसमें देखने को मिलेगी। तो उसके बाद हम और भी इसमें फ्रेश बाइंग कर सकते हैं, लेकिन वो ब्रेकआउट होगा तभी हमको ये सोचना है, ठीक है। उससे पहले आपको नहीं सोचना, मैक्सिमम स्टॉप लॉस पे फोकस करना है। स्टॉप लॉस आपका चार सौ तीन सौ पच्चीस के आसपास, इससे बड़ा स्टॉप लॉस लेने की जरूरत नहीं है। I hope कि पूरा एनालिसिस आपको समझ में आएगा। काफ़ी सिंपल तरीके से मैंने समझाने की कोशिश की है। इस स्टॉक से रिलेटेड आपकी जितनी भी क्यूरी होगी सारी क्यूरी सॉल्व हो चुकी होगी। सो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे लेटेस्ट लॉजिकल trading वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट करें ताकि ऐसे एनालिसिस वीडियो आपसे मिस ना हो, टाइम पे इन सारी चीज़ों को देख पाओ और देखने के बाद सारी चीज़ों को एग्जीक्यूट कर पाओ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे स्टॉक के साथ।